हम श्कार जस्बीर क्रियेशन चैनल पे आप सब भेनों का प्यार बरा स्वाक्त है फ्रेंड्स हमने जे बेबी ट्यूनिग बनाई थी चोटे बच्चे गी आज हम आउनली इसकी फ्रिल बताने जा रहे हैं क्योंकि हमें हमारे व्यूर्स की फ्रिमेश आ रही है कि आप आउनली फ्रिल ही बताईए हमने कई प्रजेक्ट में इसको बनाना होता है जैसे हम छोल्डर बुनते हैं बाज्जू के बाज्जू बुनते हैं should rider पूरी भच्जु नहीं बुझे ऑउनली shouldர बुझे हैं तो हमने फ्रिल बनानीą होती है जह हमने इसको गले बनाना होता है तो ऐसे आप एक फ्रिल बता दीजिए कि आपने फ्रिल कैसे बनाई और इसकी सलाई कैसे की तो आज हम आपको आउनली एफरील ही बताने जा रहे हैं इस एफरील को कैसे बनाना है तो आप पहले हमारे चैनल जस्बीर क्रियेशन को सबस्क्राइब कर ले और उसके बाद इसको स्टार्ट करें क्योंकि इससे पहले हमने पूरी बेबी ट्यूनिक बताई है और फ्रेंड जब हमने एफ वीडियो अपलोड की तो हमें बहुत फरमैश आई कि इसकी बाजू लगाई है बाजू कैसे लगाएंगे बाजू आप नहीं लगा साथ ना बेबी ट्यूनिक है एक बीब वाली फ्रॉक है और इसके नीचे आप हाई नेक का कोई स्वेटर बना कर पहना दीजिए हमारे चैनल पर और रेड़ी है हाई नेक का एक ब्लैक कलर का बुना हुआ है वैसा स्वेटर बनाईए उसके उपर इसको पहनाना है जहां आप कोई रेडी मीड स्वेटर जैसे रेडी मीड आप गर्म स्वेटर लेते हैं उसके उपर इसको पहनाईए जह आप अपना वूल लीजिए और उससे एक सिंपल सा स्वेटर बनाईए गोल गले का हाई नेक का जो आपका दिल करें हमारे चैनल पे बहुत सारे स्वेटरों की वीडियोज है बच्चों की बेबी की आप वहां देख सकते हैं इसके लिए आपको पहले जिस बीर क्रियेशन चै आया है वो हम आपको बताने जा रहे हैं तो अगर आपने पूरी वीडियो की इसकी पूरी वीडियो देख ली है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो चलिए फिर टाइम नहीं वेस्ट करते और इस फ्रिल को बनाना आपके साथ शेयर करते हैं देखिए फ्रेंड से 60 फं मैं कैसे यह हम सिंपल फंदा लिया हमने जाली डाली ऐसे अपनी तरफ जाली डालनी है ऐसे और साथ के साथ ही हमने जाली डाल के, एक सीधा उतार के, जाली डाल के, तीन उल्टे बुनने हैं, एक, दो, तीन, क्या किया हमने, सिंपल फंदा उतारा, जाली डाली, जाली मतलब बल डाला है, तो तीन फंदे उल्टे बुने हैं, फिर हम थ्रेड इधर कर दिया, इधर करने के बाद, हमने एक पूने यह चेन के लिए उतारते हैं आपने बुन लेना है बुनना है तो जाली डाल दी तीन फंदे उल्टे फिर हमने सीधा फंदा बुना फिर हम चाहे ठ्रेड़ इदर रखे तो तीन उल्टे बुनिये चाहे अके लाके ठ्रेड ऐसे गुमा दीजिए और तीन उल्टे रखकार जाली ऐसे डालते हुए तीन फंदे उल्टे बुन सकते हैं ऐसे बुन लिए थ्रेड पीछे किया एक सीधा फंदा बुना हम ऐसे डालते हैं आगे थ्रेड लाके जाली डाल दी और तीन फंदे उल्टे बुन दी फिर हमने थ्रेड पीछे किया एक फंदा सीधा बुन आगे इसमें जाली डाल नी है तो थ्रेड आगे किया और ऐसे जाली डाल दी और तीन फंदे उल्टे बुन दिये फिर थ्रेड पीछे किया एक सीधा बुना थ्रेड आगे किया अपनी तर्फ जाली डाल दी ऐसे और तीन फंदे उल्टे बुने और एक सीधा बुन लिये ऐसे हमने भुनते हुए पूरी सलाई complete करनी है। जे देखी हमने सीधा फंदा भुना जाली डाली लास्ट में आगे हैं तो तीन फंदे हमने उल्टे भुने, thread पीछे किया, सीधा फंदा भुना, thread अपनी तरफ जाली डाली और तीन फंदे उल्टे भुन दी तो तीन फंदे उल्टे लास्ट में आगे हैं, अब हम रॉंग साइट पे हैं, रॉंग साइट पे जो हमने उल्टे फंदे बुने हैं, उनको हम सीधे बुनेंगे, ऐसे, तीन सीधे, थ्रेड अपनी तर्फ, जाली आला फंदा उल्टा, साथ वाला भी उल्टा, दो उल्टे होगे, थ्रेड पीछे, तीन फंदे सीधे, ऐसे, फिर जाली वाला और सेकंड फंदा दो उल्टे, तो ये आएंगे, तीन सीधे, तीन सीधे, दो उल्टे, तीन सीधे, दो उल्टे, फिर जे देखिए दीख रहे हैं न, तीन सीधे, तो तीन सीधे फंदे भुन दीजिए, ऐसे, जब हम जाली वाला फंदा बुणेंगे एक उसके साथ ही दूसरा फनदा भी उल्टा ही बुणेंगे दो उल्टे आजेंगे औरतीन सीधे तो पूरी स्लाई ऐसे ही सेटर्ड बढाएंगे जो देखिए तीन सीधे बुने है ना लास्ट में तो फिर लास्ट में ले दो जो है एक जाली वाला और एक दूसरा दो उल्टे बुन दिए दो स्लाई होगी अब आते हैं इसकी थर्ड स्लाई में थर्ड स्लाई में हम क्या करेंगे हाँ, थर्ड सलाई में एक तो सीधा फंदा बुनेंगे फिर जे देखिए हमारी दो सलाई कम्प्लीट होगी है अब हम आते हैं थर्ड सलाई में थर्ड सलाई में हम क्या करेंगे एक फंदा सीधा लेंगे फिर हम जाली डालेंगे जहां पे जाली डली हुई थी अब हम जाली डालने के लिए थ्रेड अपनी तरफ आके लाएंगे और इस सीधे फंदे को बुनेंगे एक जो जाली से बड़ा है तो जाली डाल कर हमने सीधा फंदा बुना तीन फंदे होगे thread अपनी तरफ बीज वाले 3 फंदे हमने बुनने ही है हर बार 3 फंदे बुने अब ये देखिए जाली से बड़ा हुआ फंदा है एक सीधा तो thread पीछे करेंगे इसको सीधा बुनेंगे जहां पे जाली डालेंगे जाली डाल कर हम सीधा फंदा बुनेंगे फिर thread अपनी तरफ तीन उल्टे फंदे बुनेंगे जो बीज में है ऐसे फिर जाली के उपर वाला फंदा है कि इन दोनों सीधे फंदे हैं इन के बीज में जाली डालनी है तो इस फंदे को सीधा बुनेंगे इसके साथ ही जाली डाल देंगे और इस जाली बड़े हुए फंदे को भी सीधा बुनेंगे तो हमारे अब तीन फंदे होगे फिर हम thread अपनी तरफ करके तीन फंदे उल्टे बुनेंगे फिर thread पीछे करेंगे और एक फंदा सीधा जाली डालेंगे और दूसरा भी सीधा तो ऐसे हमने पूरी सलाई बनानी है जो देखिये हम last में आगे हैं तो last में हमने एक सीधा बुनना है जो सीधा फंदा दिख रहा है जहां जाली डालनी है फिर एक सीधा फंदा बुनना है तो तीन फंदे होगे जाली डालके thread अपनी तरफ last में हमने हर बार 3 फंदे उल्टे बुनने हैं तो ऐसे हमने एक फंदे बढ़ते जाएंगे जाली से फंदे बढ़ते जाएंगे फिर आते हैं रोंग साइड में रोंग साइड में अब फूर्थ सलाई है सीधा फंदा उतारा slip किया और बाकी के दो भी सीधे बोन लिए तो हमारे तीन फंदे सीधे होगे थ्रेड अपनी तरफ अब तीन फंदे ही उल्टे आएंगे एक एक जाली वाला दो एक तीसरा तीन तीन फंदे उल्टे तीन फंदे सीधे एक दो तीन फंदे उल्टे एक उल्टा जाली वाला भी उल्टा औ और next भी उल्टा, 3 उल्टे, 3 सीधे, मतलब उल्टे पे उल्टे, सीधे पे सीधे, ऐसे हमने फंदे पूरी सलाई 4 बना लेनी है, जे देखिए फ्रेंट हम last में आगे हैं, last में 3 फंदे उल्टे, वही 3 सीधे और 3 फंदे उल्टे, तो हमारी 4 सलाई कंप्लीट होगी है, अब आते हैं 5 सलाई में, तो 5 सलाई में हम क्या करेंगे, जे देखिए, जे हमारा फंदा गिर क्या, हाँ, तो 5 सलाई में फिर हम जाली डालेंगे कैसे, एक तो सीधा फंदा स्लिप किया, है न, उसके साथ ही हमने जाली डाल दी, और 3 दो फंदे अब सीधे बुनेंगे, एक फंदा सीधा बुना, फिर जाली डाली दो सीधे, अब आगे देखना, 3 फंदे जो आ रहे हैं न, ये उल् तीन, फ्रेड पीछे किया, अब देखिए, ए ए चेन चलनी चाहिए, फली, ए जो बनती है न, सीधी, इसके साथ हमने जाली डालनी है, तो इदर सीधे सीधे फंदे बढ़ते जाएंगे, तो ए फंदा सीधा बुन लेना है, जाली डालनी है, और आगे हमें जाली वाला और एक और दूसरा जाली वाला, एक ए जाली वाला, एक ए हो जाएगा, दो फंदे सिंपल बुनने है, तो हमारे जहां हो जाएंगे टोटल चार फंदे, फिर हमने तीन फंदे उल्टे बुनने है, तो ऐसे हमने रपीट करते जाना है, फिर ए चेन वाला फंदा, जो पहला फंदे सीधे बुल लेने हैं तो हमारे टोटल चार फंदे हो जाएगे, जब उल्टी साइट बुनेंगे तो हमारे जहां- 4 उल्टे आएंगे और 3 सीधे मतलब सीधे पर सीधे उल्टे पर उल्टे तो ऐसे हमने ये जालियां डालते हुए पढ़ते जाना है एक जाली, दो जाली हम 6 जाली डालेंगे और फंदे बढ़ते जाएंगे तो ऐसे हमारी ये फ्रिल रेडी हो जाएगी मुझे अमीद है कि आपको समझ आया होगा जैसी दा बुना, जाली डाली एक दो, दो जाली वाले फंदे सीधे बुन लिए ऐसे, फिर हम थ्रेड डाके करेंगे और तीन फंदे उल्टे बुनेंगे तो ऐसे हम पूरी स्लाइब बनाएंगे और रॉंग साइड पे जितने उल्टे बनते जाएंगे ये बीच के ओ उल्टे बुनेंगे बाकी तीन सीधे ही बनेंगे हर बार wrong side में तीन सीधे जितने उल्टे बनते जाएंगे जाली डाल के बढ़ते जाएंगे क्योंकि फडिल बननी है तो फरिल जे देखे बढ़नी शुरू होगी है तो हम छए जाली डालेंगे एक दो तीन डाल दी है तीन और डालेंगे से जी देखिए फ्रेंट हमने ए फ्रील बना ली है फ्रील बना कर इसकी 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 जाली हमने डाल दी है जब हमने 6 जाली डाली तो राइट साइड से ही डाली है ना जी देखिए अब हम रॉंग साइड में आ गे हैं इदर wrong side में आए हैं तो हमने हम circular slide में बोन रहे हैं आप दो slide पे भी बोन सकते हैं जब हम wrong side में आए और 6 जाली हमारी बन गी है 6J वाली अब हम जहां से wrong side से सीधी slide बनाएंगे पूरी जो के हमें right side में दिखेगी उल्टी ऐसे ही पूरे फंदे जितने फंदे हैं हमारे जे जाली वाले बढ़के हमारे हो गए हैं एक दो तीन चार पांच छे और साथ जे साथ फंदे हो गए हमारे जाली वाले बढ़के हैं न शे फंदे क्योंकि एक फंदे से बढ़ाए हैं हमने एक से तो इस साथ फंदे हो गए हैं सभी फंदे हमने ऐसे सीधी सलाई ही बनानी है जो देखिए रॉंग साइट से भी सीधी और राइट साइट से भी हम सीधी ही बनाएंगे तो हम चार सलाई सीधी सीधी बनाएंगे एक सीधी बना दी है बना रहे हैं फिर दूसरी स्टार्ट करेंगे राइट साइट से वो भी हम आपको दिखा देंगे जी देखिए हमने रॉंग साइट से सीधी स्लाई बनाई है अब ये राइट साइट है राइट साइट में हमारी ये लाइन आगी है न अब हम इदर भी सीधी स्लाई ही बनाएंगे, तो दो स्लाई हम सीधी सीधी बना चुके हैं, एक स्लाई, अब दूसरी स्लाई है, second स्लाई, जे देखिए, wrong side से सीधी, right side से भी सीधी, तो हमारी कितनी स्लाई होगी? सीधी, दो, दो स्लाई, सीधी सीधी, दो और बनाएंगे, उल्टी साइड से भी सीधी, सीधी साइड से भी सीधी, तो हम 4 स्लाई बना कर आपको दखाएंगे इसकी boundary, ठीक है? यह देखिए, दो स्लाई कम्प्लीट होगी है, उदर से सीधी, right side से भी सीधी, दो, अब दो और बनाएंगे, same, सीधी ही बनाएंगे, wrong side से भी, तो इदर दो लाईने बन जाएंगे, और right side से भी हम सीधी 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 बनाएंगे, तो हमारी total 4 सीधी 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 हो जाएंगे, ओ, sorry, सीधी बना रहे हैं, यह देखिए, friend, हमने यह दो लाईने बना ली है, और हमारी सीधी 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 4 बनाई है, दो लाईने बनी है, अब आते हैं इसकी wrong side पे, wrong side पे अब हमने इन फंदों को bind करना है, तो हम क्या करेंगे, दो का एक करेंगे, फिर इस फंदे को इदर डालेंगे, फिर दो का एक करेंगे, ऐसे, फिर इदर डालेंगे, दो का एक करेंगे, फिर इस फंदे को इदर डालेंगे, दो का एक करेंगे, फिर इस फंदे को इदर डालेंगे, दो का एक करेंगे, तो ऐस करते हुए ऐसी चेन बनानी है हमने बहुत सुंदर लगती है फ्रिल के साथ जे वाली चेन है ना और इस जब हम बाइंड करना है ना तो हमने टाइट बंद नहीं करना है लूज भी नहीं करना है जोज सुनदर बाइंड कर लें इसको बाइंड कर लेना है यह देखिए हमने यह पूरा बाईंड कर दिया है, पूरी फृदि को, अब लास्ट में आगे हैं, लास्ट में हम इसमें से गोला ननकाल देंगे, ऐसे ऐसे गोला नकाल के बाइंड, यह रॉंग साइट से बाईंड किया है, यह राइच शायर देखिए, कितनी सुन्दर आ र बना ली एक और बनानी है लेकर हमने इसके नीचे प्लेन बुढ़ना है प्लेन बुढ़ने के लिए हम जहां से फंदे उठाएंगे फंदे कैसे उठाने है वो हम आपको बता देते हैं आप चाहे जहां से जे काट लीजिए फिर जहां बाइंड कीजिए चाहे आप ऐसे ही ले ये उठाने है, एक ये, फिर तीन ये, फिर एक ये, तो चार-चार फंदे उठाने है, टोटल हमने, हमारे 60 फंदे थे न, ये उपर से, 60, 60 फंदे टोटल अराउंड में उठाने है हमने, तो कैसे उठाएंगे, एक फंदा तो ये है, ये हम यहीं से आगे ले आएंगे, तो ए एक फंदा हमने बराबर करके उठा लिया हमने थ्रेट काटा नहीं है बाद में स्लाई में आ जाएगा एक फंदा तो हमने जहां जो सीधा था वो उठाया फिर हमने दूसरा फंदा भी उठाया हाँ पहले एक फंदा उठा लिया ऐसे फिर हमने दूसरा फंदा उठाया फिर तीसरा ऐसी दे आ रहे है न तो ये वाला तीसरा फंदा उठाया फिर हमने चोज़ फंदा उठाया ये देखी फिर पांच पांच फंदा उठाया तो पांच पांच फंदे हमने उठाने है तीन ये एक जाली वाला तो एक फंदा तो ये है एक, दूसरा ये, फिर ये वाला, है न, तो तीन सीधे उठा लिए, एक जाली वाला ये उठा लिए, तो चार फंदे, फिर आगे तीन फंदे उठाने है, जो उल्टी लाइन दीख रही है, हमें, दीख रही है न, एक, दो, तीन, ऐसे हमने फंदे उठाने, एक, दो, और, तीन, तीन फंदे उठा लिए, एक जाली वाले के पास से फंदा उठाना है, ये, ये वाला, उठा लिए, चार, फिर चार फंदे उठाने है, एक, तीन, और, जाली अला, के साथ, चार, ऐसे चार चार फंदे उठाते हुए, हम 60 फंदे उठा लेंगे, अगर आप से ऐसे फंदे नहीं उठते, तो आप पहले भी फंदे उठा सकते हैं, हम बताते हैं कैसे, ये देखिए, आप पहले भी फंदे उठा सकते हैं, एक, दो, तीन, और, चार, ऐसे आप फंदे उठाते जाएं, एक सलाई में, दबारा से आप भुन भी सकते हैं, ऐसे, ऐसे फंदे उठाएंगे, तो आप ये रॉंग साइड है, उल्टी साइड तो उल्टी लाइन, उल्टी सलाई बुनेंगे, हम सीधी सलाई, जे देखिए, ऐसे उठा रहे हैं, तो जे सीधी सलाई है, इदर, इदर उल्टी है, है ना, तो ऐसे भी फंदे उठाके, लेके करके तो उल्टी सलाई ही बुढेंगे तो सेम ऐसे भी उठा सकते हैं दोनों तरीके से उठाईए और 60 फंदे टोटल उठाने है ऐसे ऐसे आफंदे उठा लिए ये रॉंग साइड दिख रही है ने जे राइट साइड है हमारी ये सीधी आएगा इदर इदर उल्टा ही आएगा जो देखिए लास्ट वाला फंदा भी उठाना है लास्ट वाले हमारे तीन फंदे है ना एक दो तीन तो दो उठा लिए हैं एक लास्ट वाला उठाना है और लास्ट वाला उठाएंगे तो हमारे 60 फंदे हो जाएंगे तो ह हमने ऐसे फंदे उठाए हैं इधर से जे सीधा आएगा और जे रॉंक साइड है न तो ये रॉंक साइड आएगा अब हम सीधा उल्टा सीधा उल्टा बुनते हुए पूरी सलईया बुनते जाएंगे अब ये उल्टी साइड है तो उल्टा ही बुनेंगे ऐसे तो पूरा उल्टा हम बुन लेंगे ऐसे और उदर से सीधा बुनेंगे इस साइड से, उल्टी साइड से उल्टा सीधी साइड से सीधा फिर हम उतना बुनेंगे जितना हमें ये फ्रिल है जैसे हमने इस फ्रिल में बनाया है इतना पीस तो इतना पीस बुनने के बाद इसके बिल्कुल बराबर आना चाहिए फिर हम next वाला फ्रील डिजाइन बनाएंगे next वाली फ्रील तो इसको पहले आप बना ली जगे जब इतना बन जाए पूरा बराबर आप नापके देखेंगे उसके बाद next फ्रील सेम वाली डिजाइन बनाएंगे जह देखिए फ्रेंड हमने नीचे का भाग बोल लिया है यह उपर वाली फ्रील है फ्रील के बिल्कुल बराबर बुना है हमने कितनी सलाइया बनाई है नीचे वो हम आपको दखा देते हैं हमने दो, चार, छे, आठ, दस, बारा, चौदा और एक पंदरा पंदरा सलाइया बनाई है तो हमारा एक पार्ट बिल्कुल बनके एरेडी हो गया है ना इसके बराबर अब हम इस पे भी यही वाला डिजाइन बनाएंगे सीम, तो कैसे बनाएंगे, वो देखिए आप, जैसे हमने इसमें बनाया था, वैसा ही बनेगा तो हम एक सीधा पंदा लेंगे, सीधा पंदा लेकर हम जाली डाल देंगे थ्रेड मतलब आगे ले आएंगे, सीधा पंदा उतारने के बाद, फिर जाली डालेंगे और तीन फंदे उल्टे बुनेंगे एक दो तीन थ्रेड पीछे एक फंदा सीधा बुनेंगे थ्रेड आगे जाली डाल लेंगे ऐसे एक फंदा बन जाता है और फिर तीन फंदे उल्टे थ्रेड पीछे एक फंदा सीधा थ्रेड आगे जाली डालेंगे तीन फंदे उल्टे तो ऐसे आपने एक फंदा सीधा बुनके जाली डालनी है तीन उल्टे फिर एक फंदा सीधा जाली डाली तीन उल्टे एक सीधा जाली डाली तीन उल्टे ऐसे सेम हमने फिर इसी डिजाइन को रिपीट करना है और जब ये 6, 6 जाली बन जाए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 जाली बन जाए तो उल्टी साइड से सीधी स्लाइ बनाएंगे सीधी, फिर राइट से सीधी, फिर उल्टी से सीधी और राइट से सीधी उसके बाद हम उल्टी साइड से इसको बाइंड कर देंगे तो ऐसे आपने ये वाली फ्रिल त्यार करनी है तो हम पहले त्यार कर लें फिर आपको दिखाते हैं ये देखिए फ्रेंड हमने ये फ्रिल त्यार कर ली है उपर वाली नीचे वाली 15 सलाई आएंगी एक सलाई तो उठाये है फंदे 15 सलाई और बनेंगी और 16 स्लाइट टोटल हो जाएंगी और फ्रिल बन कर रेडी हो जाएंगी तो चलिए फ्रेंट फिर इस फ्रिल को आप बनाएए और अपने वियू हमारे साथ शेयर कीजिए और जस्बीर क्रियेशन चैनल को आप सबस्क्राइब कीजिए और नए नए प्रजेक्ट लेके हम आपके साथ हाजर होंगे तब तक बाबाई